नमस्कार जैन स्वागते आपका ओली न्यू नेशन में भगवान स्री राम के नाम पे लोगों को इतनी चिढ़न हो जाए कि वो भरे मंच से फटकारने लगे लोगों को तिल मिला जाए तो समझ लीजिए कि उसका अंद शुरू हो चुका है और वो अपने बुरे दोर से में चल रहा है एक वीडियो आज हम आपको दिखाएंगे पहले आप वीडियो देखिए ममता बनर जी का वो वीडियो उसके बाद आज हम इस वीडियो में दिखाने वाले हैं कि जैस्री राम पेपस्चिम बंगाल में महाभारत शुरू हो गया है पहले ट्वीट देखिए कुछ लोग श्री राम का नाम लेने पर चिड़ते क्यूं हैं स्री राम हरमानों के लिए एक आदर्श है राम का जीवन हरमानों के लिए एक प्रेलणा है स्री राम नाम से चिड़ना या विरोध करना सारी मानों जाटि का विरोध है कौन है इस देश की धरती पर जिसने प अंदेश देता है वो आप इनके इस वीडियो से देख सकते हैं देखिए ममता बनर जी का ये वीडियो जिस वीडियो में जनता ने जैस्री राम के नारे लगाए तो ममता बनर जी ने भरे मंच से फटकार दिया वहां की जनता को और मंच पे बीना भाशड दिये वापस चली गई इसी बात पर जाहिर होता है कि सुभास चन्द बोश के को याद करने वाले उस कारेक्रम में सुभास चन्द बोश की ही बिजती करती ममता ब्रजी ने ये वीडियो देखिए अब हम स्वागत करना चाहेंगे माननिय मुख्य मंत्री ममता बैनर जी का मंच पर कि अब हम आप आप लोग जरा सा शांथ हो जाएं कि आप लोग जरा शांथ हो जाएं और इस पावन अवसर पर श्री मती ममता बैनर जी को मुआ दीजिये कुछ शब्द कहने का कि ने मेरे को तो लगता है कि गॉर्मेंट का पोग्राम को कोई डिग्निटी होना चाहिए एक गॉर्मेंट का पोग्राम है कोई पोलिटिकल पार्टी का पोग्राम नहीं है और पोलिटिकल पार्टी का और गॉर्म का पाबलिक का पोग्राम है मैं तो आबारी हूँ पुधान मुंत्री जी का काल्चरल मिनिस्ट्री का कि आप लोगों ने कलकाता में पोग्राम बनाया लेकिन किसी को अमुंत्रन करके निमोंतित करके उसको बेइज्जत करना यह आपको शुभा नहीं देता है तो वीडियो आपने देखा वीडियो में ममता बनर जी बढ़की हुई तिलमलाई हुई ममता बनर जी का आपने स्वरूर देखा यह ममता बनर जी के लिए नया नहीं है के दरसल ममता बनर जी कई बार ऐसा कर चुकी है कई बार अपने गाड़ियों से उतर के स्री राम का नारा लगाने वालों को दोडाती है डाटती है तो मुझे लगता है comment box में पहले तो आप सारे लोग जैश्री राम लिख दीजिए क्योंकि मुझे जैश्री राम से कोई परहेज नहीं है मैं इस देश का नागरिक हूँ मुझे सानातन संस्कृति और परंपरा से पूरा का पूरा प्रेम है और एक पत्रकार होने से पहले एक मानो होने के नाते और इस देश का एक नागरिक होने के नाते मुझे जैश्री राम से कोई समस्या नहीं है गवरो भाटीया बीजेपी के प्रोक्ता हैं उन्होंने ट्वीट किया है ममता दीदी जैश्री राम कहाना नहीं छोड़ेंगे इस देश के नागरीख नहीं चोड़ेंगे जैश्री राम कहाना वो कहते रहेंगे और एक बड़ी ख़वर यह है कि इसी जैसरी राम के नाम पे मध्य प्रदेश की प्रोटेम स्पीकर है उन्होंने ममता बनर जी को रामायर भेजा उन्होंने कहा कि विरोध छोड़ दो वरना हो जाएगा जैसरी राम यानि कि अगर भगवान स्री राम का विरोध करेंगी ममता बनर जी तो एक कहवत है राम नाम सत्य राम नाम सत्य किसी दूसरे लहजे के लिए कहा जाता इसलिए उस चब्द का प्रियोग नहीं किया जा सकता लेकिन जैसरी राम हो जाएंगी ये उनके राजनीत के बारे में कहा जा सकता है उनके राजनीत का राम नाम सत्य हो सकता है मद्यब्रदेश के प्रोटेम स्पीकर रामेशोष सर्मा ने पसिम बंगाल की मुख्यमंत्री और ट्यम्सी की प्रिमो मम्ता बनर जी को रामायर की प्रत भेजी है उन्होंने इसके साथ ही उन्हें सला दी कि वो भगवान राम का विरोत करना छोड़ दें वरना उनका जैश्री राम हो जाएगा सर्मा ने रविवार को रामायर की प्रत भेजने से पहले मीडिया को संबोधित करते हुए कहा दीदी आपसे प्रार्थना है जैश्री राम बोलना सीखो राम का विरोत करना बंद करो आपने जो बंगाल की भूम पर जो राम का अपमान किया है ये राम का अपमान नहीं बंगाल के हरे एक नागरिक का अपमान है ये उस माटी का अपमान है जहां से क्रांथ की अलग जगी जहां से आजादी का स्वर गूजा पूरे देश ने उस्वर को पकड़ा था फिर प्रार्थना है दीदी राम विरोत तस्दो वरना आपका जै स्री राम हो जाएगा मैं आपको रामायर भेज रहा हूँ उम्मीद है आप इसे पढ़ेंगी और गर्व से कहेंगी जै स्री राम दीदी क्या सच में जै स्री राम कहेंगी बड़ी बात यही है हमें लगता है हमारे दर्शक दीदी से ज़्यादा जै स्री राम कमेंड बॉक्स में लिख रहे होंगे और ये कोई जोर्दबदस्ती वाली बात नहीं है आज सोशल मीडिया पर पूरी तरीके से स्री राम के नारे चल रहे हैं ट्विटर आप खोल लिजिए ट्रेंडिंग में चीज़े चल रही हैं और ये बड़ी बात है कहते हैं कि जब आप किसी चीज का विरोध करो विरोध करना ममता बनर जी के लिए तना भारी पड़ गया कि उनके ही पार्टी के 500 विधायक उनके खिलाप है आज भारती जनता पार्टी आए दिन दावा कर रही है कि हम विजे ट्यम्सी के 500 विधायक हमारे संपर्क में है लगबग एक दर्जन विधायक भारती जनता पार्टी जॉइन कर चुके है ये चीजे कहीं कहीं दिखा रही है कि ट्यम्सी अपनी सत्ता गमा रही है लेकिन उससे बड़ी बात ये है कि ममता बनर जी क्या अपनी राजनेतिक महत्वा कांचा और तिल्मिलाहट के चक्कर में वो सब भूल गई है जो एक आम नागरिक होने के नाते उनको समझना चाहिए जो एक हिंदू होने के नाते समझना चाहिए कोई जो जबरदस्ती नहीं है मत बोलो ममता दिदी मत बोलो आप जैसरी राम लेकिन जैसरी राम बोलने वालों को तो मत पीटो जैसरी राम बोलने वालों को तो मत मारो उनकी हत्याएं मत करवा हो पस्चिम बंगाल में जिस तरीके से कानून तोड़ा जाता है दरजनों कारेकरताओं का नाम जिनकी हत्या कर दी गई और वज़ा सिर्फ से और सिर्फ जैसी राम क्या राम का नाम लेना इस देश में इतना गुना है ममता बनरजी पस्चिम बंगाल में बैट कर बोलती है कि भारत की एक और राजधानी होनी चाहिए वो पस्चिम बंगाल आप पस्चिम बंगाल को भारत की राजधानी बनाना चाहती है ये किस जनर्न नौलेज से बात कर रही है पुरे बिश्व में हर देश में एक ही राजधानी होती है ये चाहती है कि भारत के दो-चार राजधानी हो जाए आज पस्चिम बंगाल की राजधानी बने कल केरल में भी साउत में भी कुछ राजधानिया बन जाए तमिलाड में कोई एक राजधानी बन जाए भासा के अनुसार हजगा राजधानी बने ये पस्चिम बंगाल के भासा को हर चीज को एक राष्ट के तोर पे अलग दर्जा देना चाहती है और ये कस्मीर के तर्च पे जैसे महबूबा मुक्ति फारुक अब्दूल्ला, उमर अब्दूला कस्मीर के आजादी की बात करते है वैसे मम्ता बरर जी पस्चिम बंगाल को आजाद कराने की बात करती है पस्चिम बंगाल की संस्कृती जिस संस्कृती ने इस देश को आजादी दिलाया जिस संस्कृती की वज़े से इस देश में अंग्रेजों से लडाईया लड़ी गई पस्चिम बंगाल की कल्चर पस्चिम बंगाल का साहित गुरु रवीना टेगोर का साहित गुरु रवीना टेगोर के दर्शन शामा प्रसाद मुखर जी की राजनीत उनका योगदान ये पस्चिम बंगाल के आम नागरिकों को भूलना नहीं चाहिए और ममता बनर जी को भी नहीं भूलना चाहिए कि पस्चिम बंगाल अपने बदलाओं के दोर में है और यह पस्चिम बंगाल ट्यमसी को वहीं से उखार पेकेगा जिस जगह से ट्यमसी की उत्पत्ती हुई थी वहीं पर समाप्त हो जाएगी ट्यमसी कॉंग्रेस मुक्त भारत की बात पूरे देश मे बोल रहा है मध्य प्रदेश बीजेपी नेता रामेश्वर सर्मा ममता बनजी को रामायड भेजा है आप यह देखिए ट्वीट देखिए लिए वीडियो देखिए दीदी आप से प्रातना है जैसी राम बोलना सीखो राम का ब्रोद करना बंद करो और आपने जो पस्चिम अपमान है जहांसे क्रांती का अलग जगा था जहांसे आजादी का शुड़ गुंजा था और पूरे देश ने उस्वर को पकड़ा था दीदी फिर प्रातना है राम का ब्रोद तजदो बरना अब आपका जैसी राम हो जाएगा मैं आपको रामान भेज रहा हूं उम्मीद करता हूं कि आप इस राम चलत माना को पड़ेंगी और फिर फक्र के और गर्व के साथ कहेंगी जैशीरा जुड़े रहे हो नीनी नेशान के साथ कमेंट बॉक्स में अपनी राय जोरू दीजे वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर करें लाइक करें बहुत बहुत धन्यव झाल